त्यौहार आते ही नकली मावा और उससे बनी मिठाइयों की तस्करी बढ़ जाती है। satna में नकली मावा की बड़ी खेत ग्वालियर, मुरैना और मानिकपुर इलाके से अक्सर आने की खबर आती रहती है। लिहाजा रक्षाबंधन के त्यौहार को ध्यान में रखते हुए खाद्य एवं औषधि विभाग इस बार अपनी तैयारी में है। विभाग द्वारा टीम गठित कर शहर के हर उन इलाकों में छापामारी कार्रवाई की जा रही है जहां मावा और मिठाइयों का कारोबार होता है। शहर के हर छोटे बड़े मावा एवं मिठाई कारोबारियों के यहाँ से विभाग ने सैंपल लिए हैं और ये सघन कार्यवाही लगातार रक्षाबंधन के त्यौहार तक जारी रहेगी। आपको बता दें कि पूर्व में त्योहारों के दौरान नकली मावे की बड़ी खेप satna जिले से पकड़ी जा चुकी है, जिसे ध्यान में रखकर खाद्य एवं औषधि विभाग ऐसी नकली खाद्य सामग्री की तलाश में है। यही वजह है कि विभाग की अलग अलग टीम फील्ड में काम कर रही है और हर खाने पीने के सामान, मिठाई व मावे की सैंपलिंग की जा रही है। हालांकि अभी तक कोई बड़ी कार्रवाई नहीं हुई है। शहर में नकली मावे की खबर है, लेकिन विभाग को नकली मावा एवं मिठाइयों को बेचे जाने की खबर लगते ही वो कड़ी कार्रवाई करेगा।
ये रक्षाबंधन के त्यौहार के दृष्टिगत रखते हुए हम लोग एक अभियान चलाए हुए हैं, जिसमें कि हम लोग दूध और दूध से बने पदार्थों को जैसे मिठाई, खोआ, पनीर, इन सब की सघन जांच कर रहे हैं और इनके नमूने लेकर प्रयोगशाला भिजवा रहे हैं और फिर वहां से जैसे रिपोर्ट प्राप्त होती है उस आधार पर कार्रवाई करते हैं। लगातार लगातार जांच होती रहती है। त्यौहार के समय थोड़ा सा अभियान चलाकर इसलिए भी जांच की जाती है क्योंकि उस समय आवक और डिमांड थोड़ी बढ़ जाती है, तो उस समय मिलावट की आशंका थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और बाहर से भी माल आने लगता है, तो उसको भी हम लोग चेक करते हैं।